गुबलरी मरतानी, वो तो दांसी हाधी रानी देखा? देखा, हमने कहा था? कुछ तो गरबर है देखिया? ये माजरा है याला कौन है ये औरत? आप अपनी हर्कतों से बास नहीं आएगी, लक्ष्मी भाई साहिब अब हमारे हर प्रश्णक का उत्तर आपको देना पड़ेगा अरे इसे तो अन्य विद्वाओं के साथ सूरज महल में होना चाहिए था ना? अगर इसे महारानी के कक्ष में ही रहना था तो ये सूरंग बना कर भाग क्यों रही थी? ये दिवा अच्छा वाच उस ही समय पर मंजर को विद्वाओं का वस्तर पहना दिया हम आप से पूछ रहे लक्षमी भाई कि ये यहां क्यों है? क्योंकि इसका विवा होने वाले है? विवा? वो भी विवा का? महराज, ऐसे कैसे कर सकती है महराणी लक्षमी भाई? आज तक उन्होंने जो कुछ भी किया हमने उनकी नादानी समझ कर उन्हें क्षमा कर दिया अगर आज तो सारी सीमा एं लांग दीनों है विवा कराना चाहती है वो भी एक विद्वा का? अब तो जिद पे अड़ गी है जिद करेंगी क्यों नहीं जबकि उन्हें भी पता है कि महराज उनकी जिद पूरी करने के लिए हमेशा तैयार बैठे है शमा कीजिए का महराज लेकिन ये बात केवल हम ही नहीं बल्कि राणी लक्षमी भाई भी जानती है कि आप उनकी बात कभी नहीं डालते इसलिए तो कभी भी कोई अनुचुत कारिये करने से वो कभी नहीं डरती लेकिन आज प्रश्न हमारी परंपराओं का है राम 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 हमें तो यह बात कहते हुए भिला चाहती है विद्वाओं का विवा खुदा बस खता ना करा है राजगुरुजी अब जुट क्यों है बताए ना महारानी की ये जेद सही है या गलत हमने तो इस प्रकर का प्रसंग ना तो पहले देखा है और ना सुना है महाराज आप से निवेदन है कि महारानी जी को विद्वा विवा की अनुमति ना दे है क्योंकि प्रजा धर्म के विरुद्ध कुछ भी सहन नहीं कर सकती है ऐसा नहों कि महारानी जी के इस कदम से पुना उने प्रजा के तिरसकर का सामना करना पड़े है आप उचित कह रहे है राजगुरुजी आप लक्षमी बाई को इस वेद्वा विवा के अनुमति नहीं दी जाएगी तो नहीं इस प्रकार का कोई विवा होगा केज बाद लुट से कर दाया है हईवाई हहाई कर देट negó हम एवाई अपर अपर नीडनी प्राम रदी जानी क्या ओगिया ऑज विए अजय बहुट समज़ कार बेहुट हो गए यू फूल अफ्र अफ्र एवर्थिंग आप दन फर यू तो से विव और तुम मेरे मेनर पर पाने फेरना चाते हो छुप चाप अंदर जाओ नोबड़ी शुट सी यू इडियत इसे उटने से पहले लीव और महानी साहिब क्या हो गया अपको हमने मैं रॉप के भूथ को मतलब रॉप को यहां देखा वो भी जीवित I can understand होता है उस क्वीन ने आपको इतना स्ट्रेस और टेंशन दिया है क्या आपका दिमाग काम ने कर रहा है Your Excellency पर काश आप जो कह रही है वो सच होता तो मेरा बाइस जिन्दा होता उसका तो funeral भी हो चुक है हाँ, हो सकता है कि कभी-कभी मृत्यू के बाद आत्माएं बटकती रहती है सालों तक वो सब छोड़ो, ये बताईए कैसे आना हुआ Sir, हमने कल्प्रेट को सर्च करने के लिए टाउन केप हर घर में रेट डाला और इस सर्च ऑपरेशन में हमें सिटी से दूर एक डेजर्टेड हाउस मिला वहां हमें ये मिला करांतिकारियों का एमबलम वहां हमें एक आपत्ती चनक चीज मिली है, Sir ये, विद्भा की सारी ये, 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 बारत विमन को भी अपनी टीम हायर कर रहा है ये भगवान हर स्थान पर बस विद्वा, विद्वा और विद्वा महल के अंदर भी महल के बाहर भी आपने अब भी अब भी क्या कहां? विद्वा महल के अंदर वही तो हम आपसे कहने आये थे यहां अब महरानी के सर पे कोई अलग ही भूठ सवार है कैसा बूर्ट हमारी परंपराओं की धज्जिया उड़ाना चाहती है अपनी विद्वा सखी का पुनर्विवा कराना चाहती है क्या उस विद्वा का हाइट बता सकती है रॉस साहिब अब उसकी कदकाथी से आपको क्या लेना देना आप उसके लिए वर्तों नहीं ढूंडने वाले ना जो मैं पूछ रहा हूं वो बताइए उसकी हाइट क्या है होगी हाँ डेड़ गस उसकी एज अठारा के आसपास वो ऐसे तो नहीं दिखती ठीक से दे कर बताइए हां अगर हम यकीन के साथ नहीं कह सकते ये तो रंगीन पोशाक पहनी हुई है और विद्वाओं का पोशाक अलग होता है इसके तो बाल भी है तो हम ब्रहमित है कुछ कह नहीं सकते अब बताईए अब कैसे बताएए आपने तो उसका चेहरा है ढग दिया एनिवेज उस विड़ो पर नजर रखेएगा हो सकते है कि क्लोज और सामन को चेक करने से आपको कोई क्लू मिल जाए आप चिंता मत कीजिए जब रानी लक्ष्मी बाई उस विद्वा के विवा के लिए महाराज को मनाने में रहे की तल्लीम ये रानी जानकी बाई उनके कक्ष की पूरी तरह से करेगी छानबीम दो के का खेल चरामबर हमें भरोसा है सिर्फ हम पर आप ऐसा सोच भी कैसे सकती विद्वाओं का विवा हमारी संस्कृति के विरुध है पर हम आपको इसके अनुमती नहीं दे सकते कता ही नहीं पर महराज सचे प्रेम से अत्याधिक महत्वपून और कुछ भी नहीं है ना कोई परंपरा और ना ही संस्कृति और श्रिवाबाव मंजरी को अत्याधिक प्रेम करते हैं तब ही तो मंजरी की रक्षा करने के लिए अपनी जान की परवा ना करते हुए वो महर तक आ गए पर मंजरी एक विद्वा है तो क्या हुआ महाराज क्या विद्वाव को जीने का और खुछ रहने का कोई अधिकार नहीं है हमारी समाज में विद्वाव से जीने के सारे अधिकार चीन लिए पर अगर हम चाहें तो उने ये सारे अधिकार वापस लोटा सकते है रानी अभी हम महारानी के कक्ष में जाके उनकी चान बिन कर सकते ही, क्योंकि अभी वो कक्ष में नहीं है, तुम यही रुको, हम आभी देखकर आते हैं. आप चाहती हैं कि हम हमारे फुरुचों दौरा बनाए गए नियों में पर परशन उठाएं, सद्यों से चलती हैं आरे ही परमपराओं का भिष्कार करें, परिवर्तनी संसार का नियम है महाराज, और अगर कोई परमपरा हम से जीने के अधिकार छीन ले, तो उसे ढोना नहीं बदल देना चाहिए, और इस बदलाव की शुरुवात आप कर सकते हैं महाराज, योगों से चलती आरे हैं इन कूरुत्यों को बदलने के बाद, आपका नाम योग योगांतर तक याद रखा जाएगा, कहना बहुत असान है लक्ष्मी भाई, पर करना बहुत कट है, बदला जीवन के इस लंबे रास्ते में उसे भी किसी साथी के आवश्यक्ता होगी, जिस प्रकार स्वर्गय महारानी रामाबाय के जाने के बार, आपको हमारी साथ के आवश्यक्ता पड़ी, और महाराज, हमारे समाज में जब पुरुष का पुरुणल विवा हो सकता है, तो इस आज तो लक्ष्मी भाई के गक्ष में चुपे रहस्यका परदाफाश करके ही रहेंगे, कुछ ना कुछ तो अवश्य हाथ लगेगे हमें गलत मत समझी है हम आपकी तुलना मंजी से क्या किसी के साथ भी नहीं कर सकते हम तो बस यह कह रहे थे कि विद्वाई भी इंसान है उनके अंदर भावना है उन्हें भी इसने और किसी का साथ चाहिए और शिवावाउ मंजी को ये सब देने के लिए तयार है हम आप से निवेदन करते हैं इस विवा को होने से मत रोकिए और कोई भी समस्या होगी उसका सामना हम कर लेंगे हम समझ गए कि आपने दुरीड निश्चे कर लिया है और अब आप किसी की नहीं सुनेंगी ठीक है और आप ये विवाग एवल अनाधिकारिक रूप से कराएंगी क्योंकि हम इस विवाग का समर्थन आधिकारिक तौर पर नहीं कर सकते हैं और अगर ये विवा अनाधिकारिक रूप से होगा तो कोई भी कानुनी तोर पर इसका विरूद नहीं कर सकेगा हाराज आप कितने अच्छे हैं सबसे अच्छे मुझस पर ये विवाग बदार्थ भी कानुनी तौर पर ये विवागए मुझस प्रच्छे हमारा अगला कदम आपको कैसे चारों खाने चित करता है प्रानी लक्ष्मी भाई मेरे विचार में तो बिलकुल आनुचित है और इस अधाम के कारिया में सम्मिलित होना मेरे लिए संभाव नहीं है मोरो पंजी मित्र किसी के दयनिये जिवन को सुखमे बनाना अधर्म नहीं धर्म होता है और इश्वर के सम्मक्ष उसकी हर संतान समान है फिर हम भेदभाव क्यों करें हाँ राज गुरुजी जब पुरुषों का पुनर्विवा हो सकता है फिर इस्त्रियों का क्यों नहीं पहले से हमारे समाज में समानता नहीं है और इनी कूरित्यों का लाभ उठाकर ये धूर्त्फिरंगे हम पर शासन कर रहे हैं महाराणी सहेब, लेकिन ये सम… राज गुरुजी, यदि मन्जई के स्थान पर आपकी अपनी बेटी होती, तो क्या आपका यही विचार होता? महाराणी सहेब, आपने मेरी आखे खोल दिये, किन्तु मेरे, मेरे रिदे में एक प्रश्न उट रहा है, मोरुपन जी के रहते हैं आपने ये विवा कभार मुझे क्या दिया? क्योंकि हमने महाराज को वचन दिया है, कि ये विवा अनातिकारिक रूप से होगा, इसलिए हम या बाबा इस विवा में प्रत्यक्षूप से संबलिक नहीं हो सकते हैं, परसे ये धुर्थ विरंगी शिवा भाव और मंजरी के पीछे हाथ दोकर पड़े हुए हैं, एक मात फिर भी मंजरी को महल से मंदिर तक लाना बहुत बड़ी चुनो होती है, आप चिंता मत कीजिए, राजगुरुजी, हम कोई ना कोई उपाई जरूर ढून निका लेंगे, बस आप विवा के तयारी में लग जाएंगे, हम सदेव आपके आभारी रहेंगे, ऐसा मत की ये मा अग्येशाली समझोंगा है, पर साथी साथ बहुत दुपी हो रहा है, ना चाने हम कब कैसे और कहां मिलेंगे, मन्नू, तुमने मेरे लिए क्या कुछ नहीं किया, मैं इस चन्नम में तुम्हारी एहसान नहीं चुका पाऊंगी, खबरदार, जो एहसान जिसे शब हमारी दोस्ती के बीच मेराई तो, महारानी साथ, वो कैप्टेन रॉस ची महराच से मिलने आए हैं, क्या, कैप्टेन रॉस महर में, वो भी इतने सुब़ सुब़, हे देवा, कहीं इस रॉस को मंचरी के विशे में कोई भनक तो नहीं लग गई, झाल, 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 झाल